जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको वैशाख पूर्णमासी और Chandra grahan से संबंधित जानकारी दूंगा। साथ ही इस दिन आपको एक चीज़ खा लेनी है जिससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। साथ ही भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वैशाख पूर्णमासी का शास्त्रों में विशेष महत्व मिलता है, विशेष वर्णन मिलता है। वैशाख पूर्णमासी के दिन जो भी उपाय किए जाएं उनका हजारों गुना लाभ मिलता है। इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे पितरों के नाम से जल अर्पण करें, वहां पर दीपक जलाएं और दीपक में दो लौंग और काले तिल डाल दें। वहां पर खीर का प्रसाद और पूड़ी का प्रसाद अर्पण करें। साथ ही सात परिक्रमा देनी चाहिए। ऐसा करने से जो भी आपके मन में कामना है, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। पुत्र प्राप्ति होगी, धन प्राप्ति होगी, वह शरीर भी निरोग रहेगा। दूसरा, इस दिन तुलसी माता के सामने अपनी प्रार्थना बोले और तुलसी माता को जल अर्पण करें। तुलसी माता को चावल और हल्दी अर्पण करनी चाहिए। मूली का धागा बांधें और तुलसी माता की परिक्रमा करनी चाहिए। ऐसा करने से तुलसी माता प्रसन्न हो जाती हैं। भगवान विष्णु को इस दिन तुलसी पत्र अर्पण करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। भगवान कृष्ण के सामने केले के फल अर्पण करें और खीर का प्रसाद भगवान के सामने अर्पण करना चाहिए। इस दिन आप भगवान के सामने अपनी मनोकामना बोल करके हवन भी कर सकते हैं। सत्यनारायण भगवान की कथा भी करें। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। भगवान कृष्ण के सामने फल चढ़ा करके आपको निवेदन करना चाहिए। उसके बाद में भगवान शिव का अभिषेक करें। गाय के दूध से भगवान शिव का अभिषेक करें, अपनी इच्छा बोलें और साथ ही भगवान से निवेदन करें कि प्रभु हमें आशीर्वाद दीजिए और नंद जी के कान में अपनी इच्छा बोलें। भगवान को खीर का प्रसाद अर्पण करें। ऐसा करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। सुबह जब आप स्नान कर लें, उसके बाद में आपको सूर्य देव को अर्घ जरूर देना है। सूर्यदेव को अर्घ देने से हमारे सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं और भगवान की सदा ही कृपा बनी रहती है। पुत्र, धन, सुख, समृद्धि सब कुछ प्राप्त होता है। दोस्तों, इस बार Chandra grahan भी पड़ रहा है, लेकिन इस Chandra grahan का प्रभाव भारत के अंदर नहीं है। यह ग्रहण बाहर पड़ने वाला है, भारत से बाहर पड़ने वाला है और रात को आठ बज के पैंतालीस मिनट से लेकर के एक बजे तक रहेगा। लेकिन गर्भवती महिलाएं पेट पर गेरू जरूर लगाएं। तुलसी पत्र, तुलसी पत्र खा करके जरूर सोना चाहिए रात को। भगवान के सामने तुलसी पत्र अर्पण करें और फिर सोने से पहले भगवान से निवेदन करें और आपको तुलसी पत्र जरूर खाने। साथ ही शाम के समय जो भगवान के सामने आपने केले के फल अर्पण किए हैं, वह केले के फल भी आपको खाने हैं। इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी और खीर का प्रसाद भी आप खाएं। भगवान के सामने, पितृ देवताओं के सामने, पीपल वृक्ष के नीचे, घर के मेन दरवाजे पर मन लक्ष्मी माता के सामने दीपक जला करके उसमें दो लौंग जरूर डालें। इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। mesh rashi, Mithun rashi, kark rashi, singh rashi, साथ ही वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर और kumbh rashi, ये राशियाँ हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखें।